अच्छा लगा बेटे के वज़े से हम इतना संबान बड़ा मिला लोग तो ऐसे ही चले जाते हैं पर एक बेटा जो मेरा करके गया है उससे बड़ा कुछ होई नहीं सकता बहुत बड़ा संबान था और बहुत अच्छा लग रहा था पर कुछ दर्द भी था और कुछ खुसी कि मेरा बेटा ये करके गया है इतना बड़ा काम करके गया है जो चार परिवारों को दुख से बचाया है अपने परिवार को ना देखते हुए अपने को ना देखते हुए उन परिवारों को खुसी देके गया है इससे बड़ा क्या सम्मान होगा इससे बड़ा क्या खुसी कि मेरा बेटा इतना बड़ा काम करके गया है, दर्द है कि मेरा बेटा मेरे साथ नहीं है। कि इसका कोई अंदाज ही नहीं लगा सकता है, एक माई ही लगा सकती है। मा का दर्द कोई माप नहीं सकता है जो मा होती है उनको पता है इसका दर्द कितना होता है कोई नहीं इसका माप लगा सकता है एक बड़ी बात है पीटा गया उसके बाद जो सम्मान आपको मिला वो भी आजा आपके पास नहीं है नहीं है मेरे पास नहीं है कि मैं आपसे भी सेयर करूँ और एक मुस्कान के साथ मैं आपके साथ ओ लेके मैं पिक्चर भी लो और अपने पास रखूँ ओ नहीं है किसमत मैं मैं आगे के लिए बदलाओ के लिए ही चाहती हूं और यह मेरा अपना राय है मेरे दिल का राय है जो मैं दर्दस से गुजर रही हूं मुझे किसी और पर उंगली नहीं उठाना किसी के पर कोई हक नहीं है पर मैं अपने लिए आवाज उठा सकती हूं अपने जैसे माओं के कि I will. मैं इसाना है में स्समय जो जब कोई नहीं क्योद्य के तूर्प सब्कड़ा में एकल्ब कूद सरते हां। कोई इसु भी नहीं इतना प्यार से 13 दिन रहे हम साथ में जो भी बेटे का संस्कार हुआ उसमें कुछ लगा ही नहीं कि हम तो अपने दर्द में अपने गम में अपने बेटे के लिए सब कुछ कर रहे थे उनका चल रहा था प्लानिंग क्या करना है क्या नहीं वो जाने वो बहतर बताएंगे उसको भी पता है कोश्चन करिएगा मैं उसको भी बोली थी तुमेरा अंसुमान है अंसुमान तो फौज के लिए बने उनके लिए काम कर रहे हैं पर तुम्हारे पास मैं रहूंगी क्योंकि मेरा बेटा बोलता था डैडी से भी जगरा करता था मम्मी तो मे यही दिमाग में था कि मैं तो तुम्हें ही अंसुमान बोलूगा तु मेरे लिए अंसुमान है और मैं कभी उसको नाम भी नहीं रखती थी उसको भी बेटा ही बोलती थी मैं अपने बेटे को भी कभी नाम ऐसे बताने के लिए तो नाम बताना पड़ता है पर मैं कभी अपने बच्चों का नाम नहीं रखती मेरे अपनी क्या में किसी भी बच्चों को बेटा ही बोलती है उस समय क्या कुछ चीज हुई पता है इस समय आप सम्मान को भी हाथ में ठीक से नहीं पता है इसू बनाई होंगी वो जब रिहलसल हो रहा था तो सीओ साहब के साथ हो सकता है उनकी बाते होई होंगी उनको डर होगा कि कहीं मा लेके न चली जाए ये मेरे अंदर की बात दिल की बात है उनको डर होगा इसलिए वो इसू बनाई ऐसा कुछ भी नहीं था अगर दो पैसंट आदमी पकड़े हैं तो लगता है ना कुछ सेकेंड के लिए कि कौन छोड़ रहा है गिर न जाए उन्होंने छोड़ा और मेरे हाथ में ही रग गया कोई जोर जबर जस्ती नहीं कोई में हाथ आगे नहीं बढ़ाई कोई खीची नहीं पर उन्होंने सायद इसू बनाया सीओ साहब को बुला के शेर किया हूंगे अब इनके बीच क्या बात हुई तो इन्होंने आया बोला कि ऐसे है कि तो बस छूड़ लेना लेना नहीं तो मैं कि हाँ कर लो मैं आप कहो तो मैं हाथ भी नहीं ले जाओंगी मैं ख़री रहोँगी पर आप देखिऊंगे एक दो सिकेंड मैं नहीं हाथ बढ़ाई पर राष्प्रति-जी मेरे तरफ देखी तो मैं हाथ फट से ले गई बढ़ाई पर मैं बस टच टच भी नहीं की ऐसे कर दी उनके हाथ ही मेरे टच में था सम्मान तो उनके हाथ में था आज बेटी की क्या कुछ याद है कैसे सुचनी है एक कप चीज एक मार के लिए तो बच्पन से ही जैसे बच्चे होते हैं आज जितने दिन कुछ करके गए ए एक एक पल की बाते याद आती है और मैं सायद मेरी सांस जब तक रहेगी खतम ही नहीं होगा वो पल बताने में खतम ही नहीं होगा कोई उसका नंबर नहीं में बता सकती कि इतने दिन में खतम होगा वो पल कभी खतम नहीं होगा मैं वही सोचती रहती हूं कब क्या किये थे हम कैसे मैं उसको कैसे करती थी क्या करती थी वो हर माबाप के लिए बच्चे होते हैं प्यारे लेकिन उन बच्चों में एक बच्चा होता है जो जादा ही माबाप के लिए होते हैं तो वो सायदो अकेला था देखे जो देश का दूती ये सांतिकालिन सर्बोचता सर्बोच बीरता पुरशकार है ये अपने आप में आदर्श है और उंकरणी है और हमारे बेटे को मिला वो जिले का पहला खुस नसीब है जिसे ये शम्मान मिला तो हमारी पूरी नसले आए ये कहें कि पूरा खंदान और हमारा चेत्र और जिला इसके लिए सरकारों का करतक गिराएगा और सरकारों का सयोग हमारे साथ बड़ा ही अनुपम और आदर्णी ये रहा है एक तरफ जहां है सर्मान मिला उसकी मिलने की खुशी वहीं दूसरी तरफ सर्मान को ना घर लापाने कभी दो बिल्कुल है क्योंकि अगर लापाते तो बहतर होता है क्या कहना चाहेंगे सर्मान के इसके पीछी क्या चीजें रही और क्या उसमें आपकी राएगे चीजें रही हों मैंने पप्लिक डोमेन में बहुत बोल दिया है बहुत जादे इस पर बोलना दुखों को फिर कुरेदना है इक्षा जरूर थी कि हम ले पाएं लेकिन कुछ ऐसी परिस्थिया बनी जिससे कि हम नहीं ले पाए नहीं देख पाए तो मेरा दिली इक्षा जरूर है कि मतलब ऐसा कुछ ने कुछ प्रावदान होना चाहिए जिससे किसी की इक्षाओं के कलियों पे तुसारपात ना हो और किसी को शहादत के गम के साथ साथ कुछी मनाने का भी आउशर मिल सके बेटे को ले करके क्या सुछते हैं किस तरह से चीज़े नहीं और आज के समय क्या है बेटा शायद उसको इस दुनिया से बहुत जल्दी जाना था वो एक अनुपम धरुवर था भगवान के कृती का क्योंकि दो चीज़े में आपको शेयर करूँ अपनी साथी में वो एक सूट ले करके गया था और माता जी नहीं कह दिया कि मेरे बेटे की सिर्वानी बहुत अच्छी थी तो उस पूरे शादी के फंक्सन में वो सूट नहीं पहना वो जूते और वो सूट पैक हमारे घर व उन्होंने अपने बाल को रणा नहीं तीसरा वो दाड़ी बहुत प्रेम से रखे थे क्योंकि फोज में कम रखने को मिलता है तो जब आये थे तो उसमें रखे थे और शौक से कि जब जाएंगे तो चेलना पड़ेगा तो मेरे एक भाई ने कहा कि बटा आज दाड़ी चील अंती मिले और निसित रूप से उन्होंने जो रास्ता चुना इस धरा को छोड़ने का वो मौक्ष पे अपना अमरत्यों का अधिकार शिद्ध करता है और अमरत्यों पे उनका अधिकार शिद्ध है तो मेरा इतना भाईतिक रूप से कद नहीं कि मैं उनकी आत्मा को सत-सत प्रडाम करता हूँ मैं कोई उनको साधवात दे सकूँ या कोई कामना कर सकूँ क्योंकि ये शास्त्रों में बरनित है कि रास्ट पे जो अपने आपको समर्पित करता है उसी दे मौक्ष को प्राप्त होता है तो हिंदु धरम में केवल अंती मिक्षा होती है मौक्ष को प् प्रवरिस उनके गुरू उनके मित्र सब के अपना अपना से हो गए जैसे किसी बेक्तित्तु का निरूपन होता और निधारन होता है तो पत्नी तो अभी पांच महीने से आई थी निसीत रूप से उनका जो गम है वो काबिलने वाइस है लेकिन अगर ऐसा है कि जिस हम आज अगर सुबेश हो के उठें तो अपने बेटे की उस पुरसकार को देख पाते है कि ठीक है तो बड़ा फक्र होता लेकिन ऐसा सो भागी नहीं मिला और हम तो छू भी नहीं पाए तो यही कुछ गम्त है जो कि सरे बस्म ह हाँ उनकी वाइफ जब वो एंजिनिरिंग करने गए थे दोजार पंदर में जुलाए अगस्त का महीना रहाओ का सेप्तंबर में चले गए था उनफोसेस मेंडिकल कालेज तो वह भी आई थे वह एंजिनिरिंग करने के लिए तो उनकी जो भी पहचान या आप कहें कि प्र किया कभी यह किया और कमिशन के बाद भी कुछ ऐसा नहीं मिला कि बहुत जो है प्रगाड प्रेम का ऐसा रहा हो जो भी रहा हो मैं उस प्रेम का पूरा सम्मान करता हूं उन्होंने उस पहचान को उस प्रेम को जो प्रेम की पूरता है उसको प्रत्त करने के लिए कहा कि हम स रिवाज में साथ रहीं लेकिन तेरहीं के अगले दिन से जब से घर छोड़के गई तब से क्या उनके दिल में आया मयाज तक नहीं जान पाया और जानने का प्रयास भी किया धीरे धीरों ने फोन बंद किया नंबर हमारे जो पोस्ट पेट के इनके थे उसी नंबर से जैसे रास्टपती भाउन में उन्होंने रेहलसल के दिन पत्ने माता जी ने पेपर को पकड़ा था तो उन्होंने कुछ अपनी मनतब बेजाहिर की कि यह हाथ में पकड़ ली थी तो हमने कहा कि आप अगर उनके सियो साब को कि अगर डेकोरों को मेंटेन करने के लिए आप डेकोरेटर तरीके से मिलना चाहिए और उन्होंन का नहीं नहीं चलिए लेकिन आप के ओल हाथ लगा दीजिएगा तो मेरी पत्नी ने बहुत संकोच के साथ हाथ लगाया और फोटो जब वो हो रहा था गेट के बाहर तभी उन्होंने का कि एक फोटो माता जी के हाथ में हो मान वापस कर देंगे और देना न देने की बात की प्रकृरिया तो लग है उन्होंने कोई जवाब तक नहीं दिया और हमारे होटल पहुंचने से पहले छे तारिख को जब तक मैं मैं रचामदरी शमिल करके वापस आता तब तक होटल छोड़के जा चुगत है उनके पिता वो बया हुआ जो आज आप देख रहे हैं कि समाज में आया कदाचित ना आता तो बहतर होता हाँ पांस फरवरी दोजार चौबिस को उन्होंने मेरे बेटी का जो पर्मानेंट अड्रेस है देवरिया से वो सिफ्ट करके चेंज कराके और वो चला गया वहां पे मनें गली नम हम से है और हमारी पहचान उन से है तो आप उनके एनोके का रेजिदेंशियल एड्रेस, कॉम्निकेशन एड्रेस जो एड्रेस से यह चेंज कर लीजे लेकिन उस अफसर का पर्मानेंट एड्रेस नहीं चेंज होना चाहिए था तो मुझे कहा गया कि यह प्रक्रिया है और उ उनकी पहचान है वहाँ पे हो जाए और जो भी कॉम्निकेशन का एड्रेस यह रेजिदेंशियल एड्रेस टेंपरोरी एड्रेस इनके एनोके का है वह वहाँ रहे है